नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे कि मृगशिरा नक्षत्र के चार चरणों में बृहस्पति का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति मृगशिरा नक्षत्र में बैठे हैं तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति मृगशिरा नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हैं तो ऐसा व्यक्ति दिखने में सुंदर होता है, यानी कि अच्छा दिखने वाला, आकर्षक दिखने वाला होता है। और ये लोग मांसल देह वाले होते हैं। मांसल देह का मतलब है कि ना ही ज़्यादा पतले और ना ही ज़्यादा मोटे, मीडियम शरीर वाले, भरे हुए शरीर वाले, मांसल देह वाले होते हैं। ये लोग बुद्धिमान और चतुर होते हैं, लेकिन ये लोग डबाडोल मनस्थिति वाले होते हैं। डबाडोल मनस्थिति का मतलब है कि इनका मन हमेशा डबाडोल रहता है, क्या करें क्या ना करें इसका निर्णय जल्दी से ये लोग नहीं ले पाते हैं। कन्फ्यूजन में बहुत ज़्यादा रहते हैं, कोई भी परिस्थिति में जल्दी से कोई डिसीजन नहीं ले पाते हैं। लेकिन ये लोग बुद्धिमान होते हैं और लिखने पढ़ने में माहिर होते हैं और इन लोगों को पढ़ाई लिखाई का काम अच्छा भी लगता है। ये लोग धनवान होते हैं, इनके पास में पैसा रुपया पर्याप्त मात्रा में होता है। ये लोग शोहरत युक्त होते हैं, लेकिन बहुत सारा पैसा होने के बाद भी और बहुत बुद्धिमान होने के बाद भी ये लोग असंतुष्ट रहते हैं, यानी कि इनके मन में कोई ना कोई कमी बनी रहती है। ये लोग एकदम सेटिस्फाइड नहीं हो पाते, संतुष्ट नहीं हो पाते। पैसा रुपया होते हुए भी, बुद्धिमान होते हुए भी इनके मन में कोई ना कोई कमी बनी रहती है, असंतुष्टि बनी रहती है और इसी कारण से ये लोग परेशान रहते हैं। यदि कुंडली में गुरु लग्न में बैठे हों और कुंडली की लग्न मृगशिरा नक्षत्र के पहले चरण में या फिर दूसरे चरण में हो तो ऐसा व्यक्ति विश्वविख्यात गायक बनता है, यानी कि गायकी के क्षेत्र में, सिंगिंग के क्षेत्र में अपना नाम पूरे विश्व में व्याप्त करने वाला होता है और सिंगिंग के क्षेत्र में, संगीत के क्षेत्र में बड़ा नाम कमाने वाला होता है। लेकिन ऐसा तभी होगा जब कुंडली की लग्न मृगशिरा नक्षत्र के पहले या फिर दूसरे चरण में हो।
और बृहस्पति गुरु लग्न में बैठे हों, पहले भाव में बैठे हों और गुरु मृगशिरा नक्षत्र के पहले चरण में बैठे हों, ऐसा तभी होगा, अन्यथा नहीं। मित्रों, मृगशिरा नक्षत्र के पहले चरण में यदि गुरु बैठे हैं तो ऐसे व्यक्ति को अपने निर्णय बहुत सोच समझ करके लेना चाहिए और किसी भी परिस्थिति में डवाडोल नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन नहीं रखनी चाहिए। जो निर्णय लेना है सोच समझ करके एक डिसीजन ले लेना चाहिए। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बृहस्पति मृगशिरा नक्षत्र के दूसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति सुंदर दिखने वाला होता है, यानी कि अच्छा दिखने वाला, आकर्षक दिखने वाला होता है। और ये लोग अपनी वेशभूषा के प्रति बहुत ज़्यादा सतर्क रहने वाले होते हैं, यानी कि अपने आप को किस तरह से सजा करके रखना है ये इन लोगों को बहुत अच्छे से पता होता है। किस तरह के कपड़े पहनना है, कौन से कपड़े किस तरह से पहने जाएं तो अच्छे लगेंगे, ये सब इन लोगों को बहुत अच्छे से पता होता है। यानी कि इनका ड्रेस सेंस बहुत अच्छा होता है। और ये लोग बुद्धिमान भी होते हैं, तर्कशील प्रवृत्ति के होते हैं, यानी कि तर्क वितर्क करने में माहिर होते हैं। ये लोग वाद विवाद करने में भी बहुत माहिर होते हैं, यानी कि किसी बात पर कोई वाद विवाद करना हो, कोई संवाद करना हो, कोई तर्क वितर्क करना हो, तो ये लोग बहुत माहिर होते हैं ऐसी चीज़ों में। ये लोग वाक्पटु होते हैं, अपनी बातों को सही ढंग से रखने वाले होते हैं। और ये लोग धनवान भी होते हैं, इनके पास में पैसा रुपया भी पर्याप्त मात्रा में होता है। ये लोग चतुर प्रवृत्ति के होते हैं, यानी कि अपनी बुद्धि से अपना काम निकालने में खूब माहिर होते हैं। और ये लोग समाज के बड़े लोगों से संपर्क रखने वाले होते हैं, या फिर शासन प्रशासन में या फिर राजनीति में संपर्क रखने वाले होते हैं। शासन प्रशासन के बड़े अधिकारियों से या फिर राजनीतिक नेताओं से इनका अच्छा संपर्क होता है। और ये लोग अपने संबंधों के माध्यम से, अपने संपर्कों के माध्यम से अपने काम भी निकालने वाले होते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बृहस्पति मृगशिरा नक्षत्र के तीसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति कंजूस और कृतघ्न स्वभाव का होता है। कृतघ्न का मतलब है कि ये लोग एहसान फरामोश होते हैं, यानी कि दूसरों के एहसानों को याद नहीं रखने वाले होते हैं। यदि परेशानी के समय में, विपत्ति के समय में किसी दूसरे व्यक्ति ने इनकी सहायता की तो ये लोग बदले में उसकी सहायता नहीं करते, बल्कि उसकी सहायता को भूल जाते हैं और उससे कहते हैं पलट कर कि तुमने हमारे लिए किया ही क्या है। एहसान फरामोश होते हैं ये लोग।
और ये लोग अपनी पत्नी से और अपने बच्चों से सुख प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इनको अपनी पत्नी का और अपने बच्चों का सुख नहीं मिलता है। यानी कि पत्नी तो इनकी होती है, इनका जीवन साथी होता है और इनके बच्चे भी होते हैं, लेकिन इनको अपने बच्चों का और अपनी पत्नी का, अपने जीवन साथी का सुख नहीं मिलता है। ये लोग स्वार्थी स्वभाव के होते हैं, मतलबी होते हैं, यानी कि केवल और केवल अपने स्वार्थ से संबंध रखने वाले होते हैं। जहाँ पर इनका स्वार्थ सिद्ध हो रहा है, जहाँ पर इनका मतलब पूरा हो रहा है, ये लोग वहीं पर संपर्क रखते हैं, वहीं पर संबंध रखते हैं, बाकी लोगों से संबंध नहीं रखते हैं। ये लोग अपने फ़ायदे के चक्कर में कई बार दूसरों का नुकसान भी करवा देते हैं और दूसरों का नुकसान करवा करके अपना फ़ायदा कर लेते हैं। ये लोग कंजूस होते हैं, पैसा खर्च करने में बहुत ज़्यादा डरते हैं, पैसा खर्च कभी भी नहीं करते और कई बार तो बहुत ज़रूरी ज़रूरी कामों में भी पैसा खर्च नहीं करते हैं। ये लोग अपना पैसा किसी को भी देने वाले नहीं होते। यहाँ तक कि ये लोग अपने जीवन साथी को, अपने पत्नी को या फिर अपने पति को या फिर अपने बच्चों को भी पैसा नहीं देते। ये लोग अपने परिवार के लोगों को भी फूटी कौड़ी नहीं देने वाले होते हैं, बहुत कंजूस होते हैं, अपने पैसे को बहुत बचा करके रखने वाले होते हैं। ये लोग विलासी जीवन जीने वाले होते हैं, यानी कि अति सुख की चाह रखने वाले होते हैं। ये लोग वैसे तो कंजूस होते हैं, अपने जीवन साथी को और अपने बच्चों को भी फूटी कौड़ी नहीं देते, लेकिन कई बार ये लोग अपने सुख के चक्कर में अपने ऊपर व्यर्थ में पैसा बर्बाद करते हैं। इन लोगों के जीवन में लगातार बदलाव आते रहते हैं, यानी कि इनका जीवन हमेशा एक जैसा नहीं चलता, एक पटरी पर नहीं चलता, इनके जीवन में हमेशा कुछ ना कुछ बदलाव होता रहता है। इन लोगों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होती हैं। कई बार इन लोगों को रक्त विकार हो जाता है। रक्त विकार का मतलब है कि ब्लड से संबंधित कोई ना कोई परेशानी, खून से संबंधित कोई ना कोई परेशानी हो जाती है, अथवा इन लोगों को हृदय से संबंधित कोई ना कोई दिक्कत होती है, हार्ट से संबंधित कोई ना कोई परेशानी होती है, अथवा इन लोगों को ब्लड प्रेशर की समस्या होती है, हाई बीपी की या फिर लो बीपी की समस्या होती है। लेकिन ये लोग बुद्धिमान होते हैं और अपनी बुद्धि से अपना काम बनाते जाते हैं। इन लोगों को थोड़ा सा स्वार्थ कम रखना चाहिए और कंजूसी भी थोड़ी कम करनी चाहिए। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बृहस्पति मृगशिरा नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति धनवान होता है, यानी कि इन लोगों के पास में पैसा रुपया पर्याप्त मात्रा में होता है।
और इन लोगों के पास में अचल संपत्ति भी होती है। अचल संपत्ति का मतलब है कि भूमि, भवन, वाहन आदि इनके पास में होते हैं और ये लोग भूमि से संबंधित कार्य करके धन कमाते हैं। भूमि से संबंधित कार्य का मतलब है कि ज़मीन से संबंधित कार्य करके इनको अच्छा लाभ होता है। खेती बाड़ी से भी लाभ हो सकता है या फिर कोई अन्य तरीके से भूमि से संबंधित, ज़मीन से संबंधित कार्य करके इनको लाभ होता है। ये लोग शासन प्रशासन में या फिर राजनीति में पहुंच रखने वाले होते हैं और इन लोगों को सरकार से कोई ना कोई सम्मान मिलता है, कोई ना कोई पदक ज़रूर मिलता है। इनको अपने जीवन में सरकार से कोई ना कोई पदक या फिर कोई ना कोई सम्मान ज़रूर मिलता है। ये लोग बुद्धिमान होते हैं और विशेषकर ये लोग दूसरों के विचार पढ़ने में माहिर होते हैं, यानी कि जल्दी से दूसरे की मनस्थिति को भांप लेने वाले होते हैं कि सामने वाला व्यक्ति क्या सोच रहा है, ये इन लोगों को बहुत जल्दी से पता चल जाता है। यानी कि ये लोग फेस रीडिंग करने में माहिर होते हैं या फिर ये लोग किसी भी माहौल को भांप लेने वाले होते हैं। कहीं भी जाएं, पहली बार भी जाएं तो ये लोग जल्दी से उस माहौल को भांप लेते हैं कि यहाँ पर क्या होने वाला है। या फिर कोई नया व्यक्ति इनसे मिलता है तो ये लोग उस व्यक्ति की मनस्थिति को जल्दी से समझ जाते हैं, यानी कि दूसरे के मन को पढ़ने वाले होते हैं। ये लोग शिल्पी होते हैं। शिल्पी का मतलब है कि कोई ना कोई आर्ट को जानने वाले, कोई ना कोई कला को जानने वाले होते हैं। अथवा ये लोग वास्तुशास्त्र के जानकार होते हैं, यानी कि घर मकान बनाने में माहिर या फिर नक्शा नबीस होते हैं, यानी कि कोई ना कोई घर मकान स्कूल कॉलेज का नक्शा बनाने वाले या फिर वास्तु के जानकार होते हैं। अथवा ये लोग ज्योतिष शास्त्र के जानकार होते हैं, भविष्यवक्ता होते हैं और गुप्त विद्याओं में रुचि रखने वाले होते हैं। एस्ट्रोलॉजी के भी जानकार हो सकते हैं। गुप्त विद्याओं का मतलब है कि तंत्र मंत्र ज्योतिष आदि जो गुप्त विद्याएं हैं उनमें रुचि रखने वाले होते हैं। इनके जीवन में बदलाव बहुत आते रहते हैं, यानी कि इनका जीवन हमेशा एक जैसा नहीं चलता। इनके जीवन में हमेशा कोई ना कोई बदलाव आते रहते हैं, हमेशा उतार चढ़ाव आते रहते हैं। कई बार ये लोग खुद ही अपने जीवन में बार बार बदलाव करते हैं, जैसे अपने रहने के स्थान में, घर में या फिर अपने कार्य क्षेत्र में लगातार बदलाव करते रहते हैं। और ये लोग अपने शारीरिक वेशभूषा पर भी लगातार एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, बदलाव करते रहते हैं। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।